Hello friends, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है परसेप्शन के बारे में की परसेप्शन क्या है, उसकी क्या प्रक्रिया, all over बात करेंगे परसेप्शन के उपर तो स्टार्ट करते हैं बिना समय को बर्बाद किये. धार्ना एक मूलभूत प्रक्रिया है, जो हमें अपने आसपास की दुनिया की व्याख्या करने की अनुमती देती है. यह वह साधन है, जिसके द्वारा हम समवेदी जानकारी लेते हैं और इसका अर्थ निकालते हैं, जिससे हम अपने परियावरन के साथ सार्थक तरीके से नेविगेट और बातचीत कर सकते हैं. धार्णा की प्रक्रिया में जटिल संग्यानात्मक प्रक्रियाओं की एक श्रिंखला शामिल होती है, जो हमारे परिवेश की सुसंगत समझ बनाने के लिए मिलकर काम करती हैं. धार्णा का पहला चरण समवेदना है. इसमें ध्वनी, प्रकाश, स्वाद, गंध और स्पर्ष जैसी समवेदी उत्तेजनाओं का पता लगाना शामिल है. पुरे शरीर में समवेदी रिसेप्टर्स इन उत्तेजनाओं का पता लगाने और उन्हें मस्तिष्क तक पहुँचाने के लिए जिम्मेदार होते हैं. एक बार जब संकेट मस्तिष्क तक पहुँच जाते हैं, तो उन्हें इस तरह से संसाधित और व्याख्या किया जाता है, जिससे हम उनके अर्थ को समझ सकें. धार्णा का दूसरा चरण ध्यान है. यह दूसरों की अंदेखी करते हुए विशेश उत्तेजनाओ पर ध्यान केंद्रित करने की क्षमता है. ध्यान धार्णा का एक महत्वपूर्ण घटक है, क्योंकि यह हमें उन्हें चुनिंदा सूचनाओ को संसाधित करने की अनुमती देता है, जो हमारे वर्तमान लक्षियों या रुचियों के लिए सबसे अधिक प्रासंगिक हैं. ध्यान विभिन प्रकार के कारकों से प्रभावित होता है, जिसमें उत्तेजनाओं की प्रमुक्ता और नवीनता, हमारे उत्तेजना और प्रेणा का स्तर और हमारे संग्यानात्मक संसाधन शामिल हैं. धार्णा का अंतिम चरण व्याख्या है यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम अपने पिछले अनुभवों, अपेक्षाओं और सांस्कृतिक संदर्प के आधार पर सम्वेदी जानकारी को अर्थ प्रदान करते हैं व्याख्या एक व्यक्ति पर प्रक्रिया है क्योंकि व्यक्ति अपने अनुभवों और विश्वासों के अनुठे सेट के आधार पर एक ही संवेदी जानकारी की अलग-अलग व्याख्या कर सकते हैं धार्ना एक गतिशील और लचीली प्रक्रिया है जो हमारे परियाबरन और अनुभवों द्वारा लगातार आकार लेती है हमारे संदर्ब के आधार पर हमारी धार्नाएं बदल सकती हैं और हम अपने आसपास की दुनिया के बारे में अपनी समझ को लगातार अपडेट कर रहे हैं धार्णा हमारे व्यवहार और निर्णय लेने का मार्ग दर्शन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है क्योंकि यह बताती है कि हम अपने पर्यावरण और लोगों और वस्तूओं के साथ कैसे बातचीत करते हैं अंत में धार्णा एक जटिल और बहुमुखी प्रक्रिया है जो हमारे आसपास की दुनिया को समझने की हमारी क्षमता के लिए आवश्चक है धार्णा के विभिन चर्णों को समझ कर हम इस बात की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि हमारी धार्णाए कैसे बनती हैं और वे हमारे व्यवहार और निर्णय लेने को कैसे प्रभावित करती है धाना हमारे संग्यानात्मक कार्य प्रणाली का एक महत्वपूर्ण घटक है और यह एक ऐसा विशय है जो विभिनक शेत्रों में वैग्यानिकों और शोध करताओं को आकर्शिक करना जारी रखता है